पानी की आफत की बात कर रहे हैं, इसका संकट आने वाले वक्त में किस तरह और भयावह और विकराल रूप ले सकता है, हम आपको देश के अलग अलग हिस्सों से आई 3 तस्वीरें दिखा रहे हैं, जिससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि मैं क्या बोल रही हूँ। मध्य प्रदेश के छतरपुर में सरकारी हैंडपंप से पानी भरने पर दलित परिवार की दबंगों ने पिटाई कर दी, 10 लोग घायल हो गए। वहीं महाराष्ट्र के लातूर में पानी को लेकर झगड़ा हुआ, जिसके बाद कर्फ्यू लग गया। वहीं पंजाब में भी हालात जुदा नहीं है। आने वाले दिनों में पंजाब में पानी को लेकर परेशानियां बढ़ सकती है और इसी की वजह से हम बता रहे हैं कि संगरूर समेत कई इलाकों में पानी करीब 350 फीट तक नीचे पहुंच चुका है। तो सूखे की मार झेल रहे बुंदेलखंड की धरती पर पानी को लेकर छुआछूत का शर्मनाक मामला सामने आया। मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में पानी के लिए दलितों को प्रताड़ित करने की घटना आई है। जिले के बूढ़ा गांव में कुछ दलित लोगों का आरोप है कि जब उन्होंने सरकारी हैंडपंप से पानी भरा तो दबंगों को नागवार गुजरा। हैंडपंप से पानी भरने के बाद दबंगों ने दलितों की बेरहमी से लाठी डंडों से पिटाई की और आरोप अब ये आ गया है कि 10 लोग इस पिटाई में घायल हैं। इलाज जिला अस्पताल में चल रहा है। 3 लोगों की हालत इसमें गंभीर है। पुलिस पहुंच चुकी है, अपना जिम्मेदारी निभाने के लिए मामला दर्ज कर दिया गया है, जांच की जा रही है। पानी को लेकर इस तरीके के केसेस अपने आप बढ़ते चले जा रहे हैं।
सर, हम नल पर पानी भरने के लिए गए थे तो हमारे बर्तन वर्तन फेंक दिए और चमड़िया वमड़िया बोलने लगे। हमने रोका तो हमें हमारे साथ मारपीट की। हमने अपने भाइयों को बताया तो उनके साथ भी मारपीट की।
महाराष्ट्र का लातूर प्रलय का केंद्र है, बताया जाता है। अर्थक्वेक का एपिसेंटर है, बहुत अर्थक्वेक आते हैं यहाँ पर, लेकिन अब यहाँ पर पानी का भी एक अर्थक्वेक, पानी का भी संकट है। सूखे के चलते पानी की किल्लत का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि प्रशासन ने लातूर शहर में पानी को लेकर धारा 144 लगा दी है। पानी को लेकर हिंसक झड़प की आशंका को देखते हुए जल स्रोत के आसपास 31 मई 2016 तक धारा 144 लगा दी गई है। लातूर जिला प्रशासन के आदेश के मुताबिक पानी के टैंकर्स के पास एक साथ 5 से ज्यादा लोग इकट्ठा अब नहीं हो सकते। नगर निगम के 20 बड़े टैंकर के पास ये नियम लागू है। लातूर में हालात इतने खराब है कि पिछले दिनों पानी से भरे कई टैंकर लूट लिए गए थे, जिसके बाद प्रशासन ने कर्फ्यू लगाने का फैसला किया था। लातूर जिले की आबादी 5 लाख है, यहाँ रोज 2 करोड़ लीटर पानी की जरूरत है, जबकि शहर को महीने में सिर्फ एक बार पानी की सप्लाई मिलती है। कितनी दर्दनाक यहाँ पर बात है। और चोर गहने कैश पे हाथ नहीं साफ कर रहे, वो पानी पर अब हाथ साफ कर रहे हैं। ये भयानक स्थिति है, ये वाटर प्रॉब्लम की इंतहा है।
अब इसी से जुड़ी खबर पर पंजाब की लैंड ऑफ 5 रिवर्स यहाँ पर कहा जाता था, लेकिन अब शायद एक दो ही नदियों का अस्तित्व है वहां पर, क्योंकि जल संकट भी है। हर साल जल स्तर घट रहा है, बड़ा खतरा आ रहा है। पहले जहां पानी धरती के अंदर 60 से सिर्फ 70 फीट पर उपलब्ध हो जाता था, अब की स्थिति है कि पानी के लिए 350 फीट की गहराई तक जाना पड़ता है। पंजाब में बढ़ती पानी की समस्या कैसे उत्पन्न हुई और अभी क्या ये हालात उत्पन्न कर रही है, हमारी इस रिपोर्ट के जरिए देखिए।
पानी जीवन का आधार है, लेकिन आज के दौर में पानी का संकट गहराता जा रहा है। कुछ जानकार तो ये भी मानते हैं कि आने वाले समय में पानी के लिए युद्ध होगा। भारत में कई जगह पर पानी का संकट विकराल रूप ले चुका है। बात पंजाब की हो रही है तो आपको बता दें कि पंजाब में हर वर्ष घटता जलस्तर बड़े खतरे का संकेत दे रहा है।
ਇਹ ਕਿ ਇਹ ਸਥਿਤੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਰਾਬ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਪਾਣੀ ਹਰ ਸਾਲ ਹੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਥੱਲੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਤਕਰੀਬਨ 10-15 ਫੁੱਟ ਹਰ ਸਾਲ ਪਾਣੀ ਦਾ ਲੈਵਲ ਹੈ ਜੋ ਨੀਚੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ।
पंजाब में जलस्तर में आ रही गिरावट की समस्या किस कदर बढ़ चुकी है, इसका अंदाजा इसी बात से लगता है कि पंजाब में किसानों को हर साल पानी निकालने वाली मोटर को 10 फीट तक गहरा करना पड़ता है। पहले 60 से 70 फीट पर पानी उपलब्ध था, जिसकी गुणवत्ता भी अच्छी थी, लेकिन अब पानी की शुरुआत 130-140 फीट तक गहराई में जाकर शुरू होती है। लेकिन गुणवत्ता वाला पानी जिसकी फसलों को जरूरत होती है, वो पानी 350 से 450 फीट तक गहराई में जाकर मिलता है।
ਅੱਜ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ 10 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ 70 ਫੁੱਟ ਸੀਗਾ, ਹੁਣ 140 ਫੁੱਟ ਡਬਲ ਚਲਾ ਗਿਆ ਜੀ। ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਹੁਣ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ ਵੀ ਜੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਇਹ ਇੱਕ ਨਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਰਾਜਸਥਾਨ ਹੀ ਬਣ ਜਾਣਾ।
मालवा क्षेत्र के संगरूर, बरनाला और मोगा क्षेत्र को 2013 में डार्क जोन घोषित किया जा चुका है, जिससे ये साबित होता है कि पंजाब में पानी के लिए गंभीर स्थिति पैदा हो चुकी है। हर साल घटता जलस्तर हर किसी के माथे पर चिंता की लकीरें खींच रहा है।
20-20, 15-15 ਔਰ 25-25 ਹਾਰਸ ਪਾਵਰ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੋਟਰਾਂ ਨੇ ਉਹ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹਰ ਸਾਲ ਉਹਦਾ ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੁੰਦਾ ਜੀ। ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇਹ ਮੰਨਿਆ ਜਾਵੇ ਕਿ ਹਰ ਸਾਲ ਨਵਾਂ ਬੋਰ ਕਰਾਉਣਾ ਪੈਣ ਵਾਲੀ ਹੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰੇ ਪਾਈਪ ਕੱਢ ਕੇ ਦੁਬਾਰਾ ਪਾਉਣੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ।
इस वक्त पानी के लिए दो राज्य आमने सामने हैं। हरियाणा और पंजाब के बीच तकरार बढ़ती जा रही है। ऐसे में वक्त आ गया है कि जल संकट से निपटने के लिए कुछ नए उपाय सोचे जाएं। जल संरक्षण को बढ़ावा दिया जाए ताकि भविष्य में ऐसी स्थिति पैदा ना हो कि जल के लिए जंग शुरू हो जाए। सुमित जोशी, India 24/7, Sangrur.
ये फोटो देखकर मुझे यहाँ पर याद आ रहा है कि बूंद बूंद करके ही घड़ा यहाँ पर भरता है। बहुत जरूरी है जागरूकता की, क्योंकि हमेशा से वाटर को लेकर जितने कैंपेन चलाए जा रहे हैं उसको आप गंभीरता से लीजिए। कहने को सिर्फ पृथ्वी 70% पानी से जुड़ी हुई है, लेकिन हालात आप और हम संभाल सकते हैं, अभी भी टाइम है। दरअसल पानी के बढ़ते संकट को लेकर अब सियासी दल भी एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप की राजनीति करें, इसीलिए हमारा इन्वॉल्वमेंट काफी जरूरी है, हमारी जागरूकता काफी जरूरी है। समस्या से निपटने के लिए चूंकि कोई ठोस कदम नहीं उठाया जा रहा। मध्य प्रदेश में पानी की समस्या कई सालों से है, कई सालों से बीजेपी की भी गवर्नमेंट है, लेकिन समस्या जस की तस है। अगर पानी की समस्या से निपटने की कोशिश की गई होती तो इतने सालों में काफी हद तक जल संकट से निजात पाया जा सकता था। वहीं पंजाब, महाराष्ट्र में भी पानी की समस्या आम है, नई नहीं है। इन राज्यों में बीजेपी की गवर्नमेंट है, वहीं केंद्र में भी बीजेपी के नेतृत्व वाली एनडीए की गवर्नमेंट है। लिहाजा अगर ये राज्य सरकार पानी की समस्या से निपटना चाहे तो केंद्र से भी मदद लेकर पानी की समस्या का हल निकाला जा सकता है। लेकिन अभी तक इन तमाम चीजों को लेकर कोई ठोस पहल इन बीजेपी शासित राज्यों द्वारा नहीं की गई है, जबकि केंद्र में अब बीजेपी की सरकार है जो कहती है अच्छे दिन आएंगे, गांव का विकास होगा।